नमस्कार दोस्तों, मैं Prachi Sanskriti I A S YouTube channel पर आप सभी का बेहद स्वागत करती हूँ। टारगेट prelims current affair और बेस्ड ऑन न्यूज़पेपर, इस प्रोग्राम के तहत न्यूज़पेपर से लिए गए महत्वपूर्ण करंट अफेयर के टॉपिक्स पर हम चर्चा करते हैं। ये एक daily current affair video है, इसको आपने रोजाना फॉलो करना है। वीडियो में स्टार्ट करूँ इससे पहले दो बातें आपसे कहनी है। पहला, आज का वीडियो पूरा देखिएगा, बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है। आठ टॉपिक्स टोटल हम इसमें कवर करेंगे, जिसमें हम आज के टॉपिक्स और जो पिछले टॉपिक्स थे उनको साथ में कवर करेंगे। दूसरी ज़रूरी बात यह है कि अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो आप इनको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि आज के वीडियो में हम कौन से आठ टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। सारे ही टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला टॉपिक मंकी पॉक्स है। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने स्वास्थ्य के लिए एक आपदा इसको ये घोषित कर दिया गया है। तो मंकी पॉक्स लगातार न्यूज़ में है और अभी देखिए दिल्ली में भी मंकी पॉक्स का पहला केस मिलने की सूचना आ रही है, तो इसको पढ़ना जरूरी हो जाता है। दूसरा टॉपिक है इंडिया बायो इकोनॉमिक रिपोर्ट। ये रिपोर्ट देखिए रिलीज की गई है। तो बायो इकोनॉमी होता क्या है, इसके उद्देश्य क्या है, कौन कौन से प्रोडक्ट्स इसके अंदर में आते हैं, भारत सरकार के द्वारा इसको लेकर क्या कुछ इनिशिएटिव्स चलाए जा रहे हैं, इन पर हम चर्चा करेंगे। अगेन नेक्स्ट टॉपिक है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस, जो कि नीति आयोग के द्वारा रिलीज किया जाता है और इस इंडेक्स में क्या कुछ रैंक आई है उसको हम समझते हुए चलेंगे। इसके बाद हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दो हज़ार बाईस, इसको भी देखेंगे, भारत की क्या रैंक है, फर्स्ट नंबर पर कौन सी कंट्री आई है और एंड में कौन सी कंट्रीज है और ये किस बेस पर जो है कंट्रियों को रैंक देता है, इसको हम समझेंगे। कोई भी इंडेक्स रिपोर्ट आपके prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसके बाद वर्म होल बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एक कॉन्सेप्ट है। द हिंदू का जो साइंस एंड टेक का एडिशन आता है उसके अंदर इसको जो है कवर किया गया था, तो हम इसको बहुत ही स्मॉल करके लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। इसके बाद भारतीय अंटार्कटिक विधेयक है, इसको देखिए लोकसभा के द्वारा पारित कर दिया गया है। इस विधेयक के क्या प्रावधान है उनको हम जानेंगे। इसके बाद देखिए प्रवासी मोनार्क तितली, इसको आई you C N के द्वारा एंडेंजर्ड घोषित कर दिया गया है। तो इस बटरफ्लाई के बारे में थोड़ी सी चीजें हम पढ़ेंगे, बहुत खूबसूरत पिक्चर इस तितली की हम देखेंगे। एंड में एकीकृत थिएटर कमांड, इसको लेकर देखिए जो हमारे रक्षा मंत्री हैं उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट दी गई थी कि बहुत जल्दी भारत इस दिशा में काफ़ी सुदृढ़ प्रयास करने वाला है। तो एकीकृत थिएटर जो कमांड होते हैं या फिर आप कह सकते हैं कि आपकी इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड्स जो होती है ये क्या होती है, इनको हमें पढ़ना है। जो हमारे चीफ डिफेंस ऑफ स्टाफ थे लेट जो हमारे बिपिन रावत जी थे जनरल, उन्होंने भी इसके बारे में काफ़ी जो है काम करने की कोशिश की थी, तो ये देखिए इंपॉर्टेंट है। तो आइए शुरुआत करते हैं हमारे पहले टॉपिक से, मंकी पॉक्स क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने वैश्विक स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा करते हुए जो मंकी पॉक्स मंकी पॉक्स एक वायरस है, इसको लेकर एक गंभीर जो है चेतावनी जारी कर दी है। देखिए अब तक यानी कि वर्ष दो हज़ार बाईस तक की अगर बात करें तो देखिए इसके सोलह से हजार सोलह हजार से अधिक जो है मामले दर्ज किए गए हैं, जो पहले अफ्रीका तक ही सीमित थे, लेकिन अब ये वायरस जो है अफ्रीका के बाहर भी अपनी दस्तक देने लगा है। जैसे आप देख सकते हैं कि इंडिया के केरल में इससे संबंधित मामले जो है पाए गए हैं। इसके बाद देखिए जो वैश्विक स्वास्थ्य के लिए आपातकाल घोषित किया जाता है, ठीक है, इसके लिए क्या होता है, कुछ जो कंडीशंस हैं वो पूरी हो तब इसको किया जाता है। एक तो कि पूरे विश्व के लेवल पर इसको टैकल करने की ज़रूरत है, एक वैश्विक समुदाय के सहयोग की आवश्यकता अगर हो। दूसरा क्या हो, ये स्थानिक रहा, रहा हो, जहाँ पे ये शुरू हुआ था वहाँ से निकल कर बाकी देशों में भी क्या है फैलने लग गया हो, ठीक है। तो ये कुछ कंडीशंस होती हैं। देखिए वैश्विक आपातकाल जो घोषित किया गया है, इसका मतलब ये है कि एक असाधारण घटना है जो अधिक देशों में फैल सकता है ये वायरस, और इसके लिए एक समन्वित वैश्विक प्रतिक्रिया की क्या है आवश्यकता है। जो चीज मैंने आपको समझाई, वायरस का गैर स्थानिक होना मतलब वायरस का उन क्षेत्रों में बहुत तेजी से प्रसार हुआ है जहां पर इसको पहले नहीं देखा गया था। और अगर बात करें सिर्फ एक महीने की, क्यों इसको लेकर इतनी चिंता देखने को मिल रही है, तो पिछले एक महीने में ही देखिए जो संक्रमित लोग हैं इस वायरस से, उनकी संख्या में पांच गुना वृद्धि जो है हो गई है। तो हम सब लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखने की देखिए आवश्यकता है। यहाँ पे एक पिक्चर देख सकते हैं, तो आप देख रहे हैं स्किन पर आपको रैशेस या फिर पॉक्स टाइप का दिखाई दे रहा है। दरअसल मंकी पॉक्स चेचक की तरह ही दिखने वाली एक बीमारी है, लेकिन चेचक से थोड़ी कम गंभीर होती है। लेकिन देखिए क्या होता है कि कई बार जब केस थोड़ा बिगड़ जाता है तो ये जानलेवा भी सिद्ध हो सकता है, राइट। तो यहाँ पर देखिए वायरल है, यानी कि वायरस के द्वारा होने वाली बीमारी है, जूनोटिक बीमारी है। जूनोटिक को हम पिछली वीडियोस में कवर कर चुके हैं, जिसका मतलब होता है जानवरों से मनुष्यों में जब संक्रमण फैलने लगे तो इसको जूनोटिक डिजीज बोलते हैं, राइट। तो देखिए इसमें चेचक के समान क्या है लक्षण प्रदर्शित होते हैं, स्किन पर जो है हमें फफोले जैसा एक तरीके से देखने को मिल जाता है। देखिए जूनोटिक डिजीज दरअसल जानवरों से मनुष्यों में फैलती है और फिर मनुष्यों से मनुष्यों में इसका संक्रमण होने लगता है, जैसा हमें मंकी पॉक्स के मामले में दिखाई दे रहा है। इसका जो संक्रमण है, ऐसी बात नहीं है कि ये पहली बार ही न्यूज़ में आया है और पहली बार ही हुआ है। दरअसल पहली बार नाइनटीन फिफ्टी एट में रिसर्च करने के लिए एक बंदर की कॉलोनी पर जो है कुछ एक्सपेरिमेंट किए जा रहे थे, उस कॉलोनी में ये वायरस देखा गया था और उस वायरस की जब खोज की गई, इस पर स्टडी की गई, तो फिर इसका नाम, क्योंकि ये मंकी में फर्स्ट टाइम पाया गया था, तो मंकी पॉक्स जो है रख दिया गया था। यानी कि नाइनटीन फिफ्टी एट में पहली बार इस वायरस के बारे में क्या है खोजा गया था। देखिए प्रारंभिक चरण में इसको चेचक से अलग किया जा सकता है। अगर सिम्टम्स की बात करें तो सर दर्द होना, फीवर आना, बॉडी एक होना, वीकनेस होना, स्किन पर ये रैशेज आ जाना, ये कहीं ना कहीं देखिए चेचक जैसी बीमारी से ही मिलते हैं। लेकिन बीमारी के स्टार्टिंग में ही चेचक से इसको अलग किया जा सकता है, क्योंकि जो हमारा लिम्फ ग्लैंड होता है, ठीक है, जो हमारी लिम्फ ग्रंथि होती है वो उसमें क्या है, बढ़ जाती है, राइट। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। संचरण कैसे होता है? जंगली जानवरों के बीच में और फिर मनुष्यों से मनुष्यों में। संचरण का कारण क्या है? तो देखिए, श्वसन पथ का स्राव जो होता है, संक्रमित व्यक्ति की त्वचा के जो घाव है उससे जो स्रावित होने वाला तरल पदार्थ है उसके निकट संपर्क में आने के कारण ये हो सकता है। स्किन टू स्किन अगर कॉन्टेक्ट हो रहा है तो ये हो जाता है। सांस के द्वारा जो एयर ड्रॉपलेट्स हमारे जो रिलीज होते हैं उनके द्वारा हो सकता है। अगर मरीज की बॉडी में जो एक लिक्विड जैसा उसके छालों से निकल रहा है उसके आप टच में आ जाते हैं तो उससे भी हो सकता है। इसके अलावा दो और चीज़ों को ध्यान में रखिएगा, टीकाकरण की वजह से भी ये हो सकता है। अगर वो जो इंजेक्शन है वो इन्फेक्टेड है तो उसकी वजह से भी हो सकता है। इसके अलावा प्लासेंटा से जन्मजात मंकी पॉक्स भी हो सकता है, यानी कि प्लासेंटा के द्वारा माँ से बच्चे में भी इसका जो है संकरण संक्रमण हो सकता है, राइट। अच्छा, इसके लिए कोई दवाई तो एज सच नहीं है, फिलहाल कोई वैक्सीन मंकी पॉक्स के लिए तो नहीं बनाई गई है, बट यूरोपीय संघ ने, ठीक है, ई यू ने मंकी पॉक्स के इलाज के लिए जो चेचक का टीका था इमने इमवेनेक्स, ठीक है, क्या नाम है, इमवेनेक्स, इसकी अनुशंसा की है जो थोड़ा सा रिलीफ जो है देता है, राइट। तो इन सारी चीजों को आप क्या है ध्यान में रखिएगा। अब चूंकि हमने मंकी पॉक्स को समझ लिया है तो आइए इस पर एक प्रश्न भी देख लेते हैं। ये कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स को एक public health emergency of international concern P H E I C जो है घोषित कर दिया गया है। तो बिल्कुल सही बात है, पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित करने का तो एक अपने आप में मापदंड ही है कि जब वो इंटरनेशनल कंसर्न वैश्विक रूप से चिंता का विषय बन जाए, ठीक है, तो this is a right statement. दूसरा ये कह रहा है कि जो मंकी पास पॉक्स वायरस है वो एक आर एन ए वायरस है, ठीक है, क्या कह रहा है, एक आर एन ए वायरस है। और दूसरा ये बोल रहा है ऑर्थोपॉक्स वायरस जीनस से ये क्या है, संबंधित है। देखिए इस क्वेश्चन में दो फैक्ट आपको बताए गए हैं। ऑर्थोपॉक्स वायरस जीनस से ये संबंधित है, this is a right fact, ठीक है, इसको आप याद कर सकते हैं। दूसरा ये कह रहा है ये एक आर एन ए वायरस है। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है कि this is not an R N A virus, ये एक double stranded D N A virus है। प्लीज इसको याद कर लीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसीलिए मैंने इस पे क्या है कि स्टेटमेंट में बना दिया है, double stranded D N A virus है। तो ये क्या है, इसलिए गलत हो जाएगा। पूछ रहा है कौन सा सही है, केवल पहला सही है, ए हमारा आंसर हो जाएगा, राइट। चलते हैं सेकंड टॉपिक की तरफ। इंडिया बायो इकोनॉमी रिपोर्ट दो हज़ार बाईस किसके द्वारा रिलीज की गई है? जैव प्रौद्योगिकी उद्योग अनुसंधान सहायता परिषद, जिसको शॉर्ट फॉर्म में बराक बोला जाता है, उन्होंने देखिए रिपोर्ट जो है रिलीज की है। किस बेस पर रिलीज की है? जो बायोटेक है, यानी कि जो बायोटेक्नोलॉजी है उसका भारत की अर्थव्यवस्था में कितना योगदान हो रहा है, इसके बेस पर यह रिपोर्ट क्या है तैयार की गई। यानी कि जो हमारी इकोनॉमी है उसमें बायोटेक किस तरीके से योगदान दे रहा है।
तो देखिए क्या रिपोर्ट के मुख्य निष्कर्ष निकले। जो जैव अर्थव्यवस्था है यानी कि जो आपकी बायो इकोनॉमी है वो दो हज़ार पच्चीस तक एक सौ पचास बिलियन अमेरिकी डॉलर पहुंचने की संभावना है। वहीं जो दो हज़ार तीस है, दो हज़ार तीस में तीन सौ बिलियन अमेरिकी डॉलर पहुंच जाएगी। इतनी अच्छी ग्रोथ इस पर्टिकुलर सेक्टर में देखने को मिल रही है। ये बायो इकोनॉमी वर्ड बहुत वजह से महत्वपूर्ण है। पहला तो रिपोर्ट रिलीज हुई है, दूसरा कुछ समय पहले प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा अपने भाषण में इसका जिक्र किया गया था और उन्होंने बाकायदा मेंशन किया था कि इस बायोटेक के क्षेत्र में भारत कितना अच्छा काम कर रहा है। तो अगेन ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए दो हज़ार इक्कीस में जो भारत की जैव अर्थव्यवस्था थी उसने अस्सी बिलियन अमेरिकी डॉलर को छू लिया था, जो बीस की तुलना में चौदह पॉइंट एक परसेंट की ग्रोथ थी। ठीक है, औसतन दो हज़ार इक्कीस में हर तीन दिन में बायो स्टार्टअप जो है स्टार्टेड किए गए हैं, यानी कि I am sorry हर दिन में तीन बायोटेक स्टार्टअप जो है स्थापित किए गए हैं। ठीक है, अगर बात करें जो स्टार्टअप है, ठीक है, वो बढ़कर उनकी संख्या कितनी हो गई है, तो पहले पचासी थे, अब करीब तिरपन सौ हो गए हैं। कितने सालों में? दस सालों में, राइट। अब देखिए बिराक ने जैव उद्यमी पारिस्थितिकी तंत्र को बढ़ावा देने के लिए इक्कीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में चौहत्तर विशेष जैव ऊष्मायन केंद्रों का एक नेटवर्क तैयार किया है। समझते हैं जैव ऊष्मायन केंद्र ये एक्चुअली हमारे बायो इंक्यूबेटर सेंटर्स होते हैं। इंक्यूबेटर का मतलब क्या होता है, ऐसे समझ लीजिए जब किसी बच्चे चिड़िया के अंडे को या मुर्गी के अंडे को सीना होता है, उसको हीट देनी पड़ती है परिपक्व होने के लिए, then again वो ठीक से काम करता है। इसी तरह जो छोटे छोटे स्टार्टअप्स हैं, खासकर वो जो नई नई टेक्नोलॉजीज में नए नए क्षेत्रों में काम करने के लिए आ रहे हैं, उनको स्टार्टिंग में थोड़ी सी हेल्प देनी पड़ती है। उस हेल्प के लिए सरकार की तरफ से इंक्यूबेट इंक्यूबेशन सेंटर्स जो है वो डेवलप किए जाते हैं। तो जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में जो बराक है उसके द्वारा सत्ताईस राज्यों और यू टी में ऐसे चौहत्तर स्पेशल हमारे बायो इंक्यूबेटर सेंटर्स का एक पूरा का पूरा नेटवर्क जो है स्टैब्लिश किया गया है। ठीक है, किसके द्वारा? बराक के द्वारा। ये महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान रखिएगा। इसीलिए मैं कहती हूँ कि मैगजीन से तो करंट अफेयर हम पढ़ लेते हैं, लेकिन वहाँ पे अगर जैव ऊष्मायन केंद्र लिखा होगा, हमें पता ही नहीं है ये क्या है, तो वो जानकारी अधूरी हो जाएगी। पता होना चाहिए क्या है, है ना। चलिए अब देखिए रिपोर्ट की तो हमने फाइंडिंग्स देख ली कि अच्छा ठीक है, अच्छी खासी ग्रोथ इंडिया में दिख रही है, लेकिन भाई ये जैव इकोनॉमी ये है क्या, ये जैव अर्थव्यवस्था ये है क्या? तो देखिए जैव अर्थव्यवस्था को जैविक संसाधनों के उत्पादन, उपयोग और संरक्षण के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, जिसमें संबंधित ज्ञान, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, ठीक है, नवाचार, सूचना, उत्पाद आदि शामिल रहता है। मुश्किल है, आसान करके समझते हैं।
एक अर्थव्यवस्था में अगर आप जैव संसाधनों के द्वारा नए नए प्रोडक्ट्स बनाते हैं, आप जैव टेक्नोलॉजी का यूज़ करके नए नए काम करते हैं, ठीक है, और इन सब चीज़ों का आप क्या है ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो बेसिकली आप जैव अर्थव्यवस्था की तरफ चल रहे हैं। जैसे हम प्लास्टिक का यूज़ ना करें, बायोप्लास्टिक का यूज़ करना ज़्यादा से ज़्यादा शुरू कर दें, तो दिस ये क्या है, ये आपका बायो इकोनॉमी है, राइट। इसी तरह हम पेट्रोल की जगह पर बायोमास ईंधन का प्रयोग करना यूज़ कर दें, तो ये क्या है, ये जैव इकोनॉमी है, ठीक है। मतलब जैव इकोनॉमी के बेसिकली अंदर क्या है, चीज़ें हैं। तो जब आपकी अर्थव्यवस्था इन चीज़ों पे ज़्यादा डिपेंड होने लगे, जैविक संसाधनों पर ज़्यादा डिपेंड होने लगे, तो हम कहते हैं हमारी इकोनॉमी में जैव इकोनॉमी का जो है धीरे धीरे मामला बढ़ता जा रहा है, राइट। तो देखिए इक्कीसवीं सदी के पहले दशक में ये वर्ड जो है लोकप्रिय हुआ था। भाई कोई भी नई शब्द जो आता है वो कभी ना कभी तो चलन में आया होगा, कोई नई जगह तो उसको पता चली होगी। तो देखिए जब यूरोपीय संघ और आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन ओ ई सी डी के द्वारा नए उत्पादों और बाजारों को विकसित करने के लिए जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग करेंगे, इस बात को बढ़ावा देने के लिए एक ढांचा तैयार किया गया था, तब ये वर्ड जो है पॉपुलर हो गया था, ठीक है। जैव अर्थव्यवस्था का उद्देश्य क्या होता है, भाई हम क्यों इस चीज़ पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, हमारी ये जो नॉर्मल चीज़ें चल रही हैं उससे ये किस चीज़ में बेटर है। तो एक तो ये सतत विकास को बढ़ावा देता है। कैसे? अगर आप पेट्रोल का ज़्यादा यूज़ करेंगे तो एक टाइम पे क्रूड ऑयल आपका ख़त्म हो जाएगा। अगर आपने कुछ ऑल्टरनेट टेक्नोलॉजीज नहीं बनाई तो आने वाली पीढ़ी वो कैसे अपने आप को सस्टेन करेगी। तो अगर आपने वही बायोमास ईंधन का यूज़ करना शुरू कर दिया, हाइड्रोजन को लेकर आपने वाहन बनाने शुरू कर दिए, तो कहीं ना कहीं आप सतत विकास को बढ़ावा दे रहे हैं। दूसरा क्या है, ये चक्रीय अर्थव्यवस्था को भी बढ़ावा देता है। सर्कुलर इकोनॉमी, बहुत पहले एक वीडियो में मैंने आपको बहुत डिटेल से इसको क्लियर किया था। सर्कुलर इकोनॉमी क्या होती है, जो आपका वेस्ट हो गया है उसको फेंकना नहीं है, डिस्कार्ड नहीं करता, अगेन उसको कच्चे माल के रूप में आपने क्या है यूज कर लेना है। तो यहाँ पे जो लिमिटेड संसाधन है पृथ्वी के, जिनको हम एक बार यूज करके फेंक देते हैं और फिर उनकी कमी फेस करते हैं, उनका क्या है रिसाइकलिंग, उनका बार बार यूज होता है। सर्कुलर इकोनॉमी की ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। तो देखिए यहाँ पर भी जो हमारी बायो इकोनॉमी होगी ये सर्कुलर इकोनॉमी के सिद्धांतों को समाहित करते हुए चलेगी, राइट, समझ गए। अब देखिए विशेष रूप से चक्रीय व्यवस्था होती क्या है, पुनः उपयोग करना, मरम्मत करना, पुनर्चक्रण करना, और ये सारे सिद्धांत जैव अर्थव्यवस्था का क्या है मूलभूत हिस्सा है। इन सबसे क्या होगा, अपशिष्ट की कुल मात्रा और उस अपशिष्ट का जो नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है हमारे एनवायरनमेंट पे वो कम हो जाएगा। इसके अलावा जो प्रदूषण की समस्या हमें फेस करनी पड़ रही है इस वेस्टेज की वजह से, जैसे दिल्ली में है ना वो कूड़े का एक बड़ा सा पहाड़ है ना, तो वेस्टेज की समस्या से जो पॉल्यूशन हमें फेस करना पड़ रहा है वो भी कम हो जाएगा। तो देखिए जैव आधारित उत्पादों के अगर आपको एग्जाम्पल देने हो तो क्या दे सकते हैं, बायोप्लास्टिक दे सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। दूसरा क्या दे सकते हैं, बायोडिग्रेडेबल कपड़े दे सकते हैं। वह सिंथेटिक कपड़े पहनने में भी बेकार है, मौसम के हिसाब से भी उपयुक्त नहीं है, है ना। और फिर उनको जो है एक तरीके से जब हम निस्तारित करते हैं तो वो इन्वायरमेंट के लिए भी हार्म करते हैं। तो हम बायोडिग्रेडेबल कपड़े जो हमारे स्वास्थ्य के लिए भी अच्छे और पृथ्वी के लिए भी अच्छे, उनका यूज़ करेंगे। अब कोई चीज़ इतनी महत्वपूर्ण है और इंटरनेशनल लेवल पर इतने उसके लिए काम हो रहा है, तो भारत इस दिशा में क्या कर रहा है? तो देखिए भारत ने कहा है कि अप्रैल दो हज़ार तेईस से बीस परसेंट इथेनॉल मिश्रित जो पेट्रोल है उसकी हम शुरुआत करेंगे। पेट्रोल पर डिपेंडेंसी भारत कम कर रहा है और इथेनॉल क्या एक बायो प्रोडक्ट है, ठीक है। इसके अलावा एक नेशनल बायो फार्मा मिशन जो है चलाया गया है, किस किस के द्वारा, इनोवेट इंडिया, राइट। फिर जैव प्रौद्योगिकी विकास विभाग, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, इनका ये दो सौ पचास मिलियन अमेरिकी डॉलर का कार्यक्रम जिसका उद्देश्य क्या है, बायोफार्मा में उद्यमशीलता और स्वदेशी निर्माण को बढ़ावा देना। बायोफार्मा मतलब क्या, वही जैविक को लेकर फार्मास्यूटिकल्स में आप कुछ काम कर रहे हो, है ना, फार्मा वर्ड तो समझते हो ना, ठीक है। अच्छा, एक वर्ल्ड लेवल की सुविधाओं के साथ पूरे भारत में पैंतीस बायो इंक्यूबेटर भी स्थापित किए जा रहे हैं, जो आपको पहले ही मैं समझा चुकी हूँ, ठीक है। इसके अलावा दो हज़ार सोलह में विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा, साइंस एंड टेक मिनिस्ट्री के द्वारा, जैव संसाधन और सतत विकास संस्थान द्वारा जैव अर्थव्यवस्था पर राष्ट्रीय मिशन एक शुरू किया गया था। हमारे पास एक राष्ट्रीय मिशन भी है बाकायदा, जिसको दो हज़ार सोलह में हम लोग लेकर आए थे। तो these are the some initiatives जो जो है भारत सरकार के द्वारा चलाए जा रहे हैं। अब जब हमने इतना पढ़ लिया है तो आइए इस पे एक प्रश्न देखते हैं। क्या है, देखिए निम्नलिखित कथन है, यानी कि तीन स्टेटमेंट है, इन पर आपको विचार करना है। जैव अर्थव्यवस्था पौधों और सूक्ष्म जीवों जैसे जो जैविक संसाधन होते हैं उनके कुशल उपयोग पर आधारित आर्थिक गतिविधि का एक रूप है। जैव अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था मतलब आर्थिक गतिविधियां, जैव मतलब जैविक संसाधन, इन दोनों चीजों को मिला दो तो ये वाले स्टेटमेंट बन रही है कि नहीं बन रही है। और पौधे हो गए, सूक्ष्म जीव हो गए, जानवर हो गए, ये सब क्या है, ये जैविक संसाधन ही है। तो this is a right statement. ये एक तरीके से जैव अर्थव्यवस्था की आपको डेफिनेशन दे दी गई है। फिर ये कह रहा है जैव अर्थव्यवस्था का उद्देश्य पेट्रोलियम आधारित से जैव आधारित उद्योगों में संरचनात्मक संक्रमण की सुविधा प्रदान करना है। Again this is right. हमारी इकोनॉमी अभी जो गैर जीवाश्म चीज़ों पर ज़्यादा निर्भर करती है उसको वहाँ से, I am sorry, जो जीवाश्म आधारित चीज़ों पर ज़्यादा निर्भर करती है उसको गैर जीवाश्म आधारित चीज़ों पर लेकर आना है, रिन्यूएबल चीज़ों पर लेकर आना है, सर्कुलर इकोनॉमी पर आना है। तो this is a right statement again, ठीक है। फिर ये कह रहा है दो हज़ार सोलह में नवी और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के तहत जैव संसाधन और सतत विकास संस्थान द्वारा जैव अर्थव्यवस्था पर एक राष्ट्रीय मिशन क्या है शुरू किया गया था। ठीक बात है, स्टेटमेंट तो ठीक है। याद कीजिए मिनिस्ट्री हमने कौन से पढ़ी थी। देखिए जैव जैव की बात हो रही है तो लग सकता है कि नवीकरणीय मिनिस्ट्री हमारी सही है, लेकिन नहीं, यहाँ पे ध्यान कीजिए साइंस एंड टेक मिनिस्ट्री हमारे यहाँ पर ठीक थी। तो ये स्टेटमेंट क्या है, गलत हो जाएगा। अब मान लीजिए प्रश्न आपको पता नहीं है, आपने जैव इकोनॉमी के बारे में सच कुछ पढ़ा नहीं है, ठीक है, तो भी इस प्रश्न को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर ये जो थर्ड स्टेटमेंट है इसके बारे में आपको बस इतना भी पता हो कि इसमें जो मंत्रालय दिया गया है ये गलत दिया गया है। जनरली UPSC ऐसा करता है, वो मिनिस्ट्री को रिप्लेस कर देते हैं किसी दूसरी मिनिस्ट्री से। तो इस बेस पर हमारा क्या ऑप्शन तीन गलत हो जाएगा। पहले और दूसरे के बारे में आइडिया नहीं है, तीन गलत होते ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, एक ही ऑप्शन बचता है वन और टू। या तो पढ़ के सॉल्व कर लीजिए या थोड़ा सा ट्रिक के भरोसे रहकर भगवान का नाम लेकर सॉल्व कर लीजिए। राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी वन एंड टू, पहली दो ठीक है। चलिए topic number third, India innovation index दो हज़ार इक्कीस। ये जो सूचकांक है ये नीति आयोग के द्वारा निकाला गया है, ठीक है। इसमें भारत में अनुसंधान और विकास को लेकर, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को लेकर एक उपराष्ट्रीय स्तर पर क्या कुछ चल रहा है इसके बीच पर राज्यों को, यूटीज को रैंकिंग जो है दी गई है। यहाँ पर बताया गया है are and D पर भारत प्रति व्यक्ति केवल तिरालीस फोर्टी थ्री अमेरिकी डॉलर खर्च करता है और ब्रिक्स या आसियान देशों के बराबर होने के लिए भारत को इस खर्च को बढ़ाने की आवश्यकता है। जब तक आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसा नहीं लगाएंगे, इसको बढ़ावा नहीं देंगे, इनोवेशन नहीं होगी, नई तकनीकें नहीं आएंगी, साइंस एंड टेक में आप पिछड़ जाएंगे और आज का पूरा का पूरा विश्व इसी पर निर्भर करता है, राइट। तो देखिए रूस में प्रति व्यक्ति दो सौ पचासी अमेरिकी डॉलर खर्च होते हैं, ठीक है, ब्राजील में एक सौ तिहत्तर, मलेशिया में देखिए दो सौ तिरानवे अमेरिकी डॉलर खर्च होते हैं। तो ये कंट्रीज हमसे बहुत आगे हैं, है ना। अगर सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में बात की जाए, हम अपनी जी डी पी का कितना are and D पे खर्च करते हैं, तो ये बहुत कम है क्योंकि ये जीरो पॉइंट सेवन परसेंट पर ही रुका पड़ा हुआ है। लेकिन एक पॉइंट को ध्यान रख लीजिएगा, हमारे यहाँ कम खर्च भले हो रहा हो, स्टिल बहुत ज़्यादा शोध पत्र, रिसर्च पेपर भारत की तरफ से जो है पब्लिश किए जा रहे हैं। भारत ने देखिए रूस, ब्राजील और दक्षिण कोरिया जैसे जो देश हैं उनसे ज़्यादा शोध पत्र जो है बेसिकली रिलीज किए हैं, पब्लिश किए हैं। अब देखिए are and D पर एक तो पहले ही खर्चा कम है, उसमें से भी पचपन परसेंट खर्चा सरकार के द्वारा होता है, जबकि इसको प्राइवेट सेक्टर के द्वारा होना चाहिए। जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं उनको रिसर्च एंड डेवलपमेंट में ज़्यादा पैसा लगाना चाहिए। तो इस चीज़ को भी जो है क्या है बदलने की ज़रूरत है। यहाँ पर यह दिया गया है कि व्यवसाय और निजी क्षेत्र की लीडरशिप वाले are and D में दो हज़ार पाँच छह से तेजी से क्या बढ़ोतरी देखने को मिली है। स्टिल ये कम है क्योंकि पचपन परसेंट जो है सरकार ये भी खर्चा कर रही है।
मुख्य परिणाम क्या निकले हैं तो नॉर्मल स्टेट्स में कर्नाटका ने टॉप किया है, ठीक है, पहाड़ी राज्यों में नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में मणिपुर ने टॉप किया है, यूटीज में चंडीगढ़ ने इसमें टॉप किया है। अगर निचले स्थान की बात करें तो छत्तीसगढ़, उड़ीसा, बिहार नीचे थे और बहुत अचंभे की बात है, इसलिए मैंने हाईलाइट भी कर दिया है, गुजरात भी देखिए सूचकांक में सबसे नीचे था। तो इसी स्टेट को लेकर वो पूछ लेंगे क्योंकि कई बार लगता है कि ये तो भाई आगे होगी। अब अभी हाल ही में मैंने पिछले वीडियोस में नीति आयोग पे आप एक क्वेश्चन पूछा था, तो इसलिए इसका क्वेश्चन मैं स्किप करती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दो हज़ार बाईस। ठीक, ये किसके द्वारा रिलीज होता है? Immigration consultancy Henley and partners के द्वारा ये सूचकांक जो है जारी किया जाता है। भारत को इसमें सत्तासी रैंक मिली है, कितने देशों में? एक सौ निन्यानवे देशों में। ये किस बेस पे रैंक देता है? मान लीजिए आपने पहले से वीजा नहीं लिया है, बिना पहले वीजा लिए आप कितने देशों की यात्रा कर सकते हैं, आप अपने उस देश के पासपोर्ट के बलबूते कितने देशों में वीजा बिना लिए यात्रा कर सकते हैं और वहां जाके फिर ले लें, जैसे भी नियम है, इस पर निर्भर करता है कि आपके पासपोर्ट की ताकत क्या है, पावर क्या है, राइट। तो ये ये बताता है कि बिना वीजा के आप कहाँ पहुंच सकते हैं। तो एक सौ निन्यानवे देशों में जापान फर्स्ट नंबर पर है, ठीक है। बाकी के जो टॉप टेन देश हैं वो यहाँ लिखे हुए हैं, देख लीजिएगा। अफगानिस्तान, इराक, इन दोनों को सबसे निचले स्थान पर रखा गया है, ठीक है। अगर भारत और उसके पड़ोसियों के प्रदर्शन की बात करें तो एशियाई देशों में भारत, मॉरिशस और तजाकिस्तान बिना पूर्व वीजा के सड़सठ देशों की यात्रा कर सकते हैं और इसके साथ वो सत्तासी रैंक पर हैं। जबकि चीन और बोलिविया जो हैं उनको उनहत्तरवें स्थान पर रखा गया, बांग्लादेश थोड़ा पीछे एक सौ चारवें स्थान पर है। केवल बत्तीस जगह ही पाकिस्तान के पासपोर्ट वाले लोग जा सकते हैं और दुनिया में चौथी सबसे खराब रैंक इनके जो है आई है। अच्छा, ये सारा का सारा जो रिपोर्ट निकाली गई है इसके बारे में एक नोट मैंने यहाँ दिया गया है, इसको प्लीज ध्यान रख लीजिएगा कि जो इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन है इसके आंकड़ों के आधार पर देशों को ये रैंक दी गई है। दरअसल देशों के बारे में, देशों की जो यात्रा है उनके बारे में जानकारी वाला ये सबसे बड़ा एक डेटाबेस है। क्या नाम है? International air transport association, right, इसको ध्यान रखिएगा। अब आइए क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, कि अभी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दो हज़ार बाईस में जो देशों का प्रदर्शन रहा है उसके बारे में आपको कुछ स्टेटमेंट का जवाब देना है। पहला, एक सौ निन्यानवे देशों में United States of America U S का पहला स्थान है, मुझे बताइएगा क्या है। दूसरा कह रहा है अफगानिस्तान और इराक के साथ भारत को निचले स्थान पर रखा गया है, ठीक है। आपके सामने ऑप्शंस दिए गए हैं, इसका आंसर आपने देना है क्योंकि मैं पढ़ा चुकी हूँ, राइट। चलिए बात करते हैं पांचवें टॉपिक की, वर्म होल। ये क्या है?
एक बहुत आसान तरीके से मैं एक्चुअली इसको आपको बताना समझाना जो है चाहूंगी, राइट। यहाँ पर एक पिक्चर मैंने ड्रॉ की है, इस पर आप फोकस कीजिए। मान लीजिए जो हमारा यूनिवर्स है वो एक ऐसी सीधी सड़क की तरह है जहाँ पर हमें पॉइंट ए से अगर पॉइंट बी तक पहुंचना है तो इस सड़क पर ये जो छोटे छोटे बर्ग्स हैं, ये एक पट्टी है, इस पर छोटे छोटे जो बर्ग्स हैं उनको पॉइंट ए से पॉइंट बी तक ट्रैवल करने में टाइम लगेगा, भाई डिस्टेंट है ना। लेकिन अगर इस पूरी सड़क को, एक रिबन को मैं ऐसे फोल्ड कर दूं तो देखिए कोई चीज सीधे थी, ठीक है, अब वो ऐसे फोल्ड हो गई। जैसे सीधे में आप मेरे इस हाथ में जहाँ मैं वॉच पहनूं और इस हाथ में जहाँ मैंने वॉच पहनी, इनके बीच क्या है, डिस्टेंस है। लेकिन अगर मैंने फोल्ड कर दूं तो क्या यहाँ पे और यहाँ पे डिस्टेंस कम नहीं हो गई है? कम हो गई है ना। तो वर्म होल यही कहता है कि अगर आपको यूनिवर्स में ट्रैवल करना है तो यूनिवर्स के अंदर कुछ वर्म होल्स होते हैं जो बेसिकली रिबन की तरह से मुड़े होते हैं, सुरंग की तरह ये होते हैं, और इनके माध्यम से पॉइंट ए से पॉइंट बी पर जहां पहले आपको पहुंचने में पता नहीं कितना टाइम लगता, क्यों? क्योंकि यूनिवर्स तो असीमित है, अब आपको क्या है थोड़ा सा ही टाइम लगेगा। यही एक कॉन्सेप्ट है वर्म होल के बारे में। हालांकि वर्म होल्स के बारे में अभी जो वैज्ञानिक है वो बेसिकली पता नहीं कर पाए हैं, ठीक है, तो इनको आपने क्या करना है, ध्यान रखना है। चलिए अब इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि वर्म होल अंतरिक्ष में दो स्थानों को जोड़ने वाली एक सुरंग है, ठीक है। वर्म होल के माध्यम से गुजरने पर सैद्धांतिक रूप से थ्योरी क्या कहती है, अंतरिक्ष में अत्यधिक दूरी की यात्रा उल्लेखनीय रूप से आप जल्दी कर पाएंगे, भले ही वर्म होल के दोनों छोर बहुत दूर दूर हों, लेकिन उनके बीच में आप बहुत जल्दी जो है ट्रैवल कर पाएंगे, राइट। जैसे ये एक पूरी पट्टी थी जिसमें ये पॉइंट ए था, इससे अगर आप ऐसे जाते तो आप ऐसे पहुंच पाते, टाइम लगता। लेकिन देखिए यहाँ पे एक वर्म होल था, इससे आप सीधे यहाँ आ गए तो टाइम कम लगा ना, यही वर्म होल है, ठीक है। इसके अस्तित्व की भविष्यवाणी लुडविग फ्लेम ने उन्नीस सौ सोलह में ही कर दी थी और उसके कुछ समय बाद फिर आइंस्टीन ने अपने सापेक्षता के सामान्य सिद्धांत को प्रस्तावित किया था। हालांकि जो खगोलविद वगैरह हैं वो अभी तक इनके अस्तित्व की पुष्टि नहीं कर चुके हैं, लेकिन क्योंकि न्यूज़ में था तो हमें एटलीस्ट पता हो कि वर्म होल होते क्या हैं। तो मुझे उम्मीद है कि एक मुश्किल सी चीज़ मैं आसान करके आपको जो है समझा पाई होंगी। अब बात करते हैं टॉपिक नंबर छः की, भारतीय अंटार्कटिक विधेयक, ठीक है। तो ये देखिए अभी क्या है, लोकसभा में पारित कर दिया गया है। दरअसल ये विधेयक अनिवार्य रूप से अंटार्कटिका में जो भारत के मिशन हैं, प्रोजेक्ट्स हैं, उनको घरेलू कानूनों के अंदर ले आएगा। देखिए भारत के पास पहले यहाँ के लिए एक डेडिकेटेड कानून नहीं था, तो जो भारत के मिशन वगैरह वहाँ चलते थे वो इंटरनेशनल कानूनों के दायरे में आते थे। बट हमने क्योंकि अंटार्कटिका संधि को भी साइन किया हुआ है तो हम पे मैंडेटरी था कि हम वहाँ के लिए कुछ कानून वगैरह बनाएं, जिसके लिए सरकार ने अब जो है प्रयास किया है, ठीक है। देखिए हमने जो है अंटार्कटिका संधि पर साइन किया था, उसके लगभग चालीस साल बाद हम जो इस कानून को लेकर आए हैं।
इससे पहले ये जो कंट्रीज हैं, लगभग सत्ताईस देश हैं जिनमें United Kingdom, America, Japan, Italy, Germany आ जाते हैं। इन सब के पास अंटार्कटिका पर अपने घरेलू कानून पहले से ही मौजूद हैं। विधेयक के तहत क्या क्या इंपॉर्टेंट प्रावधान है वो देख लेते हैं। सबसे पहली बात तो अंटार्कटिका में रिसर्च वेलफेयर और अंटार्कटिका महाद्वीप के पर्यावरण की सुरक्षा के लिए एक कोष, एक फंड की जो है स्टैब्लिशमेंट की जाएगी, उसका गठन किया जाएगा। इसके अलावा अंटार्कटिका शासन और पर्यावरण संरक्षण समिति केंद्र सरकार के द्वारा स्थापित की जाएगी। इसमें दस सदस्य होंगे जो संयुक्त सचिव से पद के नीचे नहीं होंगे। जो कोई भी अभियान करना चाहता है, इस महाद्वीप की यात्रा करना चाहता है, उनको परमिट देने के लिए ये समिति एक विस्तृत सिस्टम का जो है निर्माण करेगी। इसके अलावा इस कमेटी की और क्या क्या जिम्मेदारियां होंगी? पहली बात तो जो भी ट्रैवल पे जाना चाहता है उसको इस कमेटी से परमिट लेना होगा। अगर आप रूल्स रेगुलेशन के साथ फॉलो नहीं करेंगे तो आपका परमिट कैंसिल भी हो सकता है। इसके अलावा पर्यावरण की सुरक्षा के लिए जो प्रासंगिक अंतर्राष्ट्रीय कानून है उन कानूनों को लागू करेगी। जो कोई संधि, सम्मेलन, कुछ कन्वेंशंस वगैरह होंगे इस से रिलेटेड, उन सभी पक्षों की जानकारी को जुटाएगी और फिर उनकी समीक्षा भी ये कमेटी जो है करेगी। फिर इस विधेयक के द्वारा कुछ चीजों पर रोक भी लगाई गई है। क्या क्या है? जैसे अंटार्कटिका विधेयक महाद्वीप कई चीजों पर रोक लगाता है, जैसे ड्रिलिंग आप नहीं कर सकते, ड्रेजिंग नहीं कर सकते, उत्खनन नहीं कर सकते, यहाँ तक कि अंटार्कटिका पर मिलने वाले मिनरल्स वगैरह जो है, खनिज वगैरह जो है, उनका संग्रह भी नहीं कर सकते। एक अपवाद है, यदि इस तरह की गतिविधि आप रिसर्च के उद्देश्य से कर रहे हो तो आपको एक परमिट लेना पड़ेगा, फिर आपको जो है छूट मिल जाएगी। फिर ये विधेयक ये भी कहता है कि वहाँ के जो स्थानिक एक तरीके से फ्लोरा फ्योना है उनको आप किसी भी तरीके से नुकसान नहीं पहुँचा सकते, बाहर से कुछ वहाँ नहीं ले जा सकते, वहाँ के पक्षियों पौधों को नुकसान पहुँचे वाले पहुँचाने वाली गतिविधियों को आप नहीं अंजाम दे सकते हैं। ठीक है, जैसे उड़ने वाले और लैंडिंग हेलीकॉप्टर्स या वो जहाज जो वहाँ के पर्यावरण को, वहाँ के जानवरों को परेशान करेंगे, उनका भी यूज आप नहीं कर सकते हैं। तो देखिए, इसके माध्यम से उम्मीद की जा रही है कि भारत जो है अंटार्कटिका संधि उन्नीस सौ उनसठ, अंटार्कटिका जलीय जीवन संसाधन संरक्षण संधि उन्नीस सौ बयासी, पर्यावरण संरक्षण पर अंटार्कटिका संधि प्रोटोकॉल उन्नीस सौ अट्ठानवे के तहत जो दायित्व दिए गए हैं उनको पूरा कर पाएगा। भाई इनके अंदर कुछ कुछ उन्होंने बताया हुआ था कि ये ये चीजें आपको करनी है, तो वो कानून में ही सब की सब जो है संग्रहित करके भारत ले आया है, तो भारत अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करेगा। अगर अंटार्कटिका पर भारतीय प्रोजेक्ट्स के बारे में बात करें तो तीन स्थायी शिविर अंटार्कटिका में भारत के हैं। दक्षिण गंगोत्री उन्नीस सौ तिरासी जो परिचालन में नहीं है, एक्टिव नहीं है।
दूसरा कौन सा है? मैत्री नाइनटीन एटी एट और भारती दो हज़ार बारह, ये दोनों पूरी तरीके से काम कर रहे हैं। हालांकि जो भारत में मैत्री है उसके स्थान पर एक अन्य सुविधा केंद्र स्थापित करने को लेकर बातचीत चल रही है। ठीक है, जब बनेगा तो हम इसको देख लेंगे। तो देखिए मोटे मोटे तौर पर हमने इसको समझ लिया, क्योंकि अभी लोकसभा के द्वारा ही बस पास हुआ है, बाद में हम कभी इस पर बहुत डिटेल से चर्चा जो है करेंगे। अभी हम इस पर संबंधित एक प्रश्न देख लेते हैं। भारत अंटार्कटिका समुद्री जीवित संसाधनों के संरक्षण पर एक कन्वेंशन है और दूसरा अंटार्कटिका समुद्री जीवित संसाधनों के संरक्षण के लिए एक आयोग है। इन संधियों का क्या है? हस्ताक्षर करता है। अंटार्कटिका संधि का सिग्नेचरी तो है ही, क्या इन दो संधियों का भी सिग्नेचरी है? तो बिल्कुल है, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर एक स्टेटमेंट अंटार्कटिका के बारे में था तो आर्कटिक का भी हमें पता हो। तो देखिए आर्कटिक सर्कल के ऊपर पड़ता है आपका स्वालबार्ड, एक स्थान है, वहां पर भारत का हिमाद्री नाम से स्टेशन है और भारत ध्रुवीय क्षेत्रों में शोध करने वाले देशों के एक विशिष्ट समूह में इसके साथ ही शामिल हो जाता है। क्या स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है? बिल्कुल ठीक है। हिमाद्री स्टेशन का है, आर्कटिक पर है, स्वालबार्ड में। ठीक है, अंटार्कटिका पर कौन कौन सा है? तो दक्षिण गंगोत्री जो चल नहीं रहा है, मैत्री और भारती। तो ये वाली स्टेटमेंट भी क्या है आपकी? ठीक है। पूछ रहा है कौन सा सही है, सी हमारा आंसर हो जाएगा, फर्स्ट एंड सेकेंड, राइट। अब बात करते हैं टॉपिक नंबर सेवन की, प्रवासी मोनार्क तितली। ये देखिए न्यूज में है। एक होती है मोनार्क तितली, उसी की जो एक उप प्रजाति है वो है प्रवासी मोनार्क तितली। तितलियों में ये काफी तेज और जहरीली होती हैं। ठीक है, ये न्यूज में क्यों है? क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ आई you C N ने इनको संकटग्रस्त यानी कि एंडेंजर्ड की लिस्ट में डाल दिया है। ये देखिए उत्तर पूर्व संयुक्त राज्य अमेरिका से बारह सौ से लेकर अट्ठाईस सौ मील या उससे अधिक का भी ट्रैवल करती हैं और दक्षिण पूर्व कनाडा से मध्य मैक्सिको में पर्वतीय जंगलों तक ये जाती है, जहां पर नवंबर से लेकर मार्च तक ये हाइबरनेट करने के लिए उपयुक्त स्थान खोजती है। यानी कि एक स्टेटमेंट बन सकता है कि जो प्रवासी मोनार्क तितली है वो हाइबरनेशन जैसी अपनी एक प्रक्रिया करती है। तो this is a right statement, इसके बारे में ध्यान रखिएगा। ये विश्व में सर्वाधिक पहचाने वाली तितली की प्रजातियों में से एक है। पारिस्थितिकी तंत्र में परागण के लिए और वैश्विक खाद्य जाल को बनाए रखने में ये एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इतनी बेसिक जानकारी इसके बारे में ध्यान रखिएगा। ये बहुत शानदार सी इसकी पिक्चर है, ऑरेंज कलर की बेसिकली होती है ब्लैक पट्टियों के साथ। ठीक है, अब देखिए गहन कृषि के लिए कीटनाशक क्योंकि बढ़ रहे हैं तो इससे मिल्कवीड पौधे को नुकसान पहुंच रहा है। इस मिल्कवीड पौधे का क्या रिलेशन है इन तितलियों के साथ? ये तितलियों की एक अलग सी चीज है, ये जो अपना बेसिकली खाना पीना लेती हैं वो तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट जगह से लेती हैं, लेकिन ये प्रजनन जो करती हैं वो सिर्फ मिल्कवीड पौधे पर ही करती है। तो जब ये पौधा ही नहीं रहेगा तो तितलियों की भी क्या है, जनसंख्या इससे प्रभावित होगी। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट, ये मिल्कवीड पौधा, इसको ध्यान रख लीजिएगा। ठीक है, अब तितलियों के बारे में एक बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, आइए इसको देखते हैं।
तितलियां पारिस्थितिकी तंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ये क्वेश्चन वाले ने आपको पहले ही बता दिया कि ऐसा वो करती हैं। अब वो कह रहा है इस कथन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वो कौन, मैं ही कह रही हूँ, मैंने बनाया क्वेश्चन। <laughs> चलिए तो देखते हैं। पहला स्टेटमेंट क्या है, तितलियों की कुछ प्रजातियां वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड को क्या है अवशोषित कर लेती हैं और वायु प्रदूषण को कम करने में मदद करती हैं। देखिए कुछ तितलियां, अज्यूम करते हैं आपको नहीं पता है, देखिए कितनी ज़्यादा प्रजातियां हैं जो इकोसिस्टम के लिए इतना काम कर रही हैं, उनमें से कुछ तो ऐसी होंगी ही जो कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषण करती होंगी और जो है प्रदूषण को कम करती होंगी, क्योंकि तितलियां वैसे भी पारिस्थितिकी तंत्र के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती हैं, है ना। तो अगर आपको पता है फिर तो इससे अच्छी बात कुछ हो ही नहीं सकती, पढ़ाई से अच्छा कुछ नहीं हो सकता। नहीं भी पता है तो ये जो कुछ वर्ड है ये दरअसल इस स्टेटमेंट को ठीक बनाने के चांस ज़्यादा कर देता है। तो this is a right statement. एक रिसर्च पेपर था उससे मैंने स्टेटमेंट लिया है। दूसरा कह रहा है तितलियों की कुछ प्रजातियां लंबी दूरी पर प्रवास करती हैं। भाई करती हैं, एक तो हमने भी पढ़ लिया है ना प्रवासी मोनार्क तितली के बारे में। और ये परागों को क्या है इधर उधर करती है। परागों का प्रवास पौधों की प्रजातियों में अनुवांशिक भिन्नता को प्रेरित करता है। तितलियां क्या करती हैं, पॉलिनेशन का एक बहुत महत्वपूर्ण काम करती हैं। एक जगह से दूसरी जगह परागकण को ले जाती है, जिससे पौधा क्या है एक तरीके से आप कह सकते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम के मोड में आ जाता है। ठीक है, पौधे के अंदर जो एक प्रक्रिया होती है वो शुरू हो जाती है और बेसिकली पौधा फिर जो है अपने आप को अपनी जनसंख्या को बढ़ाता रहता है, पॉलिनेशन का ये काम करती है। अब मान लीजिए कोई तितली प्रवास करती है लंबी लंबी दूरी का, एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में, एक देश से दूसरे देश में, तो ये अलग अलग वेराइटी के जो है परागकण अपने साथ लेके जाती है। अलग अलग वेराइटी के परागकणों में अलग अलग तरह के डी एन ए वगैरह ये सब होंगे, जीन्स वगैरह, उनकी वजह से आनुवांशिक भिन्नता तो आती ही होगी, है ना, ये तो होता ही होगा भाई। डिफरेंट डिफरेंट चीजें जब आपस में मिलती हैं तो कहीं ना कहीं आनुवांशिक में आनुवांशिक भिन्नता का वो कारण बनती है। तो ये स्टेटमेंट में देखा जाए तो अगर आप थोड़ा सोचेंगे, थोड़ा कॉमन सेंस लगाएंगे तो ये भी क्या है ठीक हो जाता है और ये ठीक है भी। पूछ रहा है कौन सा सही है, हमारा पहला भी ठीक है दूसरा भी ठीक है, तो बी देखिए सी जो है हमारा आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो देखिए मोनार्क तितली न्यूज में थी, लेकिन तितलियों का इकोसिस्टम पे क्या प्रभाव है क्वेश्चन इस पे भी आ सकता है, तो इसलिए मैंने ये वाला क्वेश्चन जो है फ्रेम किया है। अब हम देखते हैं आज का अपना लास्ट टॉपिक क्या है, एकीकृत थिएटर कमांड। तो देखिए इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड ये होती क्या है, बेसिकली तीन सेनाएं हमारे पास, सेना है, थल सेना है, नौ सेना है, आपकी वायु सेना है।
इन तीनों को अलग अलग जो है बेसिकली संचालित किया जाता है। मान लीजिए कोई लोकेशन आपकी ऐसी है जैसे पाकिस्तान का बॉर्डर, चाइना का बॉर्डर, जहाँ पर एक युद्ध की स्थिति में आपको तीनों ही सेनाओं के साथ एक रणनीति बनाकर बहुत ही समन्वित रूप से, बहुत ही कोऑर्डिनेशन के साथ काम करने की ज़रूरत है। तो उन तीनों को इकट्ठा करना, किसी एक के अंडर लेके आना, पूरा एक प्रोसीजर बनाना और ये सब चीज़ें मुश्किल हो जाएगी, टाइम लग जाएगा। तो क्यों ना पहले ही तीनों का एकीकृत करके कमांड बना दी जाए किसी पर्टिकुलर, किसी विशिष्ट भौगोलिक स्थिति के लिए, और फिर जो है उनको उसी तरीके से संचालित किया जाए। तो यही बेसिकली इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड की कॉन्सेप्ट है। ये ये कहता है हर भौगोलिक क्षेत्र की अपनी अलग अलग आवश्यकताएं हैं। जैसे हो सकता है समुद्र की सेना जो सीमा है वहां पर आपको नौसेना ज्यादा चाहिए और थल सेना कम भी चलेगी, बट मान लीजिए जो पाकिस्तान वाली सीमा है वहां पर आपको बराबर में चाहिए। तो विशिष्ट भौगोलिक स्थितियों के अनुरूप तीनों सेनाओं को मिलाकर किसी एक कमांडिंग ऑफिसर के अंडर जब हम परिचालन करते हैं और उनको पूरी फ्रीडम देते हैं काम करने की, तो ये एकीकृत कमांड जो हमारा थिएटर है इसके अंदर कहीं ना कहीं आ जाता है। यही इसकी कॉन्सेप्ट है। क्या कह रहा है? Integrated theatre command I T C एक एकीकृत बल है, ठीक है, जिसे विशिष्ट भौगोलिक थिएटर सौंपा जाता है, स्वतंत्र रूप से काम कर सकता है। अगेन कैसे डिफाइन कर सकते हैं? एक एकीकृत थिएटर कमांड वो है जो किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र को सुरक्षित रखने की दिशा में एक ही कमांडर के तहत तीनों सेवाओं के संसाधनों की पूलिंग को सक्षम बनाता है। अलग अलग रिसोर्स उसको एक साथ पूल करके ले आता है, then उसका यूज करते हैं। यही मैंने आपको बताया, यही पी पी टी में भी लिखा हुआ है, राइट। संयुक्त कमान का प्रभारी जो सैन्य कमांडर होगा वो राष्ट्रीय सुरक्षा खतरे की स्थिति में सेना, नौसेना, वायुसेना के संसाधन लेकर एक साथ काम करेगा, ठीक है। ये जो अवधारणा है ये बेसिकली अमेरिका में उत्पन्न हुई थी। उनके पास अपनी ग्यारह एकीकृत कमांड है। फिर चाइना ने भी अमेरिका का अनुसरण करते हुए अपनी सेना को पांच संयुक्त जो है थिएटर कमांड में पुनर्गठित कर दिया गया है। भारत की बात करें तो हमारे पास सत्रह कमांड है, एकीकृत नहीं, कमांड है, ठीक है। Command is a different word, एक ग्रुप आप अलग बना रहे हैं, एकीकृत मतलब तीनों को जोड़ के बना रहे हैं। एक आपका क्या हो सकता है, नौसेना की अलग कमांड हो सकती है, थल सेना की अलग हो सकती है, नौसेना की अलग हो सकती है। तो वो जो अलग अलग वाली है, वैसे ही भारत के पास सत्रह है। थल सेना और वायु सेना के लिए सात सात है, नौसेना के लिए तीन है, ठीक है। प्रत्येक कमांड को जो लीडरशिप देता है वो चार सितारा रैंक का एक सैन्य अधिकारी देता है। इनका संचालन और समन्वय कैसे होता है? तो जो सेना मुख्यालय, सेवा मुख्यालय स्तर पर जो चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी है उनके माध्यम से किया जाता है। थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा, स्टेटमेंट के रूप में आ सकता है, ठीक है। इसके अलावा त्रिसेवा कमांड भी हमारे पास है। एक तो हमारे पास सामरिक बल कमान है और एक अंडमान निकोबार कमान है, ठीक है। इसमें से ध्यान रखिएगा, ये जो अंडमान निकोबार कमान है ये ओनली This is the only, ठीक है, एकीकृत थिएटर कमांड जो है भारत के पास है, ठीक है। और जो त्रिसेना कमांड होती है उनका जो नेतृत्व होता है तीनों सेना के अधिकारियों द्वारा रोटेशन के माध्यम से किया जाता है। ए एन सी के बारे में आपको बता चुकी हूँ। अच्छा, ये जो अंडमान निकोबार वाली एकीकृत थिएटर कमांड बनाई गई है, क्यों बनाई गई है? जो दक्षिण पूर्व एशिया है और साथ में जो हमारा मलक्का जलडमरू मध्य है, जो बहुत ही स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट लोकेशन है, वहां पर भारतीय हितों की रक्षा करने के लिए पोर्ट ब्लेयर में ये क्या है, स्थित है, ठीक है। अब जब आपने इतना पढ़ लिया है तो आइए अब इस पर एक क्वेश्चन भी देख लेते हैं। अंडमान और निकोबार कमान एक एकीकृत थिएटर कमांड है, सही बात है, जो वर्तमान में भारत में तीन एकीकृत थिएटर कमांड में से एक है। तो स्टेटमेंट क्या है, गलत है, क्योंकि इकलौता ही एकीकृत थिएटर कमांड जो है भारत के पास है, तो ये क्या है, गलत हो जाएगा। फिर ये कह रहा है शेटकर समिति और जो कारगिल समीक्षा समिति थी, जो कारगिल युद्ध के बाद जो है स्थापित की गई थी, इन दोनों ने ही तीन एकीकृत थिएटर कमानों के गठन की सिफारिश की थी। तो बिल्कुल सही बात है, इन दोनों ही समितियों ने कहा था कि इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड बनाने की भारत को आवश्यकता है, दोनों ही समितियों ने, ठीक है, शेटकर ने भी और कारगिल ने भी। ये स्टेटमेंट आपका राइट है, इसको ध्यान रख लीजिएगा। पूछ रहा है कौन सा सही है, पहला गलत है, केवल दूसरा ठीक है, बी हमारा राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आठ टॉपिक हमने कवर किए हैं, आपको अच्छे से समझ आए होंगे। वीडियो यहाँ पे हमारा समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो समझ आया तो उसको लाइक और ज़रूर करके जाइएगा, कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिएगा और प्लीज़ अपना फीडबैक ज़रूर ज़रूर दीजिएगा, मुझे बेहद खुशी होगी। और तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।